C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय।
पृष्ठ संख्या इकहत्तर। पाठ सात। रानी का उपहार। आओ पढ़ें। एक बार जगदीप नाम का राजा अपनी रानी के लिए नक्काशी वाला बहुत सुंदर पलंग बनवाना चाहता था। उसने अपने नगर का सबसे अच्छा बढ़ई बुलवाया।
यहाँ पृष्ठ संख्या इकहत्तर पर एक चित्र दिया गया है, जिसके कुछ भाग पृष्ठ संख्या इकहत्तर पर हैं और कुछ भाग पृष्ठ संख्या बहत्तर पर हैं। इसके पहले भाग में राजा बढ़ई से बढ़ई को कुछ निर्देश दे रहा है और साथ में बढ़ई का बेटा भी है। राजा कहता है,
मैं चाहता हूँ कि पलंग दस बालिश्त लंबा हो।
बढ़ई कहता है।
<laughs> जी जी महाराज।
चित्र के दूसरे भाग में बढ़ई पलंग बना रहा है और उसका बेटा उसकी मदद कर रहा है।
बढ़ई ने पलंग बनाना शुरू किया।
चित्र के तीसरे भाग में रानी पलंग पर लेटी हुई हैं और उनके पैर पलंग से बाहर आ रहे हैं।
रानी कहती हैं,
मैं पलंग पर पूरी तरह नहीं आ पा रही हूँ। राजा और बढ़ई और उसका बेटा ये देखकर आश्चर्यचकित हैं। चित्र के चौथे भाग में रानी, राजा, बढ़ई और उसका बेटा आश्चर्यचकित होकर पलंग को नाप रहे हैं। राजा कहता है,
हम्म एक, दो, तीन हम्म, हम्म, आठ हम्म, ये केवल आठ बालिश्त लंबा है।
बढ़ई का बेटा कहता है,
ये ऐसा कैसे हो सकता है? पृष्ठ संख्या बहत्तर।
चित्र के पाँचवें भाग में बढ़ई और उसका बेटा बालिश्त से पलंग को नाप रहे हैं। बढ़ई के बेटे के बालिश्त के हिसाब से पलंग की नाप चौदह बालिश्त है। राजा ये देखकर आश्चर्यचकित है। बढ़ई का बेटा कहता है,
एक दो तीन चार पाँच चौदह। ये पलंग तो चौदह बालिश्त लंबा है। राजा के साथ-साथ अन्य लोग भी असमंजस में थे।
चित्र के पाँचवें भाग में बढ़ई, उसका बेटा, राजा, रानी और मंत्री आपस में कुछ चर्चा कर रहे हैं। मंत्री कहता है,
<laughs> इस समस्या का हल मेरे पास है। बताइए कि मंत्री के पास इस समस्या का क्या हल हो सकता है? चर्चा कीजिए। आओ करें। यहाँ दी गई वस्तुओं को अपनी पाठ्यपुस्तक से मापिए।
यहाँ पर एक तालिका दी गई है। तालिका के तीन हिस्से हैं। सबसे ऊपर लिखा है वस्तु, उसके बाद अनुमानित लंबाई और अंत में लिखा है वास्तविक लंबाई। वस्तु के नीचे मेज, ब्लैक बोर्ड और खिड़की लिखे हैं और साथ ही इनके सामने इनके चित्र बने हैं। अब आपको इन वस्तुओं को अपनी पाठ्य पुस्तक से मापना है और तालिका को भरना है। पृष्ठ संख्या तिहत्तर।
आओ करें। कविता घर से स्कूल जा रही है। उसे देर हो रही है। उसे जल्दी स्कूल पहुँचने के लिए कौन से रास्ते से जाना चाहिए? यहाँ दिए गए चित्र में चिन्हित कीजिए। यहाँ पृष्ठ संख्या तिहत्तर पर एक चित्र दिया गया है, जिसमें कविता का घर और घर से कुछ दूरी पर स्कूल है और घर से स्कूल पहुँचने तक के लिए अलग-अलग रास्ते दिए गए हैं। आपको इनमें से स्कूल जल्दी पहुँचने के लिए कोई रास्ता चिन्हित करना है।
आओ करें। क से ख तक पहुँचने के लिए सबसे लंबा रास्ता चुनिए। यहाँ पर तीन वर्ग दिए गए हैं। इन तीनों वर्गों में क से ख तक के लाल बिंदुओं तक पहुँचने का रास्ता बताया गया है। अब आपको इन तीनों वर्गों में से यह देखना है कि क से ख तक पहुँचने के लिए सबसे लंबा रास्ता कौन सा है। यहाँ दी गई आकृति में एक लाल बिंदु से दूसरे लाल बिंदु तक पहुँचने के लिए सबसे छोटा रास्ता बताइए। अब इन्हीं वर्गों को ध्यान से देखिए और यह बताइए कि एक लाल बिंदु से दूसरे लाल बिंदु तक यानी क से ख तक पहुँचने के लिए सबसे छोटा रास्ता कौन सा होगा। बच्चों को अपने चुने गए रास्ते को धागे की सहायता से सत्यापित करने के लिए प्रोत्साहित कीजिए। लंबाई मापने में एक दूसरे की सहायता करने के लिए भी कहिए। पृष्ठ संख्या चौहत्तर।
कितने ब्लॉक्स? यहाँ पृष्ठ संख्या चौहत्तर पर एक चित्र दिया गया है, जिसमें दो बच्चे हैं और कुछ खिलौने हैं। साथ ही एक बड़ी सी ब्लॉक स्टिक और कुछ अलग से ब्लॉक्स हैं।
लड़की कहती है,
मैं ब्लॉक्स की सहायता से अपने खिलौनों की लंबाई पता करती हूँ।
रिक्त स्थान भरिए। क, जिराफ रिक्त स्थान ब्लॉक्स लंबा है। ख, रिक्त स्थान सात ब्लॉक्स लंबा है। ग, बंदर रिक्त स्थान ब्लॉक्स लंबा है। और घ, रिक्त स्थान छह ब्लॉक्स लंबा है।
पृष्ठ संख्या पचहत्तर।
आओ करें। आपका हाथ कितना लंबा है? अपना हाथ ट्रेस कीजिए एवं रेखाओं की संख्या गिनिए। यहाँ पृष्ठ संख्या पिचहत्तर पर रिक्त स्थान दिए गए हैं, जिसमें अपने हाथ को ट्रेस करके रेखाओं की संख्या को गिनना है।
परियोजना कार्य। यहाँ पर दी गई वस्तुओं की लंबाई अपनी पसंद की किसी वस्तु जैसे रबर, ब्लॉक्स, पेंसिल इत्यादि से मापिए। अपने मापन को कॉपी पर लिखिए। घर की कोई दीवार, पलंग की लंबाई और दरवाजे की लंबाई। पृष्ठ संख्या छिहत्तर।
कद्दू जी की चौपाल। चित्र को समझिए और तुलना कीजिए कि कौन सी सब्जियाँ दूसरी सब्जियों से हल्की या भारी हैं। यहाँ पृष्ठ संख्या छिहत्तर पर एक चित्र दिया गया है, जिसमें एक बड़े से पेड़ के नीचे चबूतरे पर कुछ सब्जियाँ बैठी हैं और कुछ सब्जियाँ उस चबूतरे के आसपास हैं, जो आपस में बातें कर रही हैं। कद्दू कहता है,
मैं लौकी से भी भारी हूँ। मिर्ची ने कहा।
मैं बताऊँ, मैं तो सबसे रिक्त स्थान हूँ।
लौकी बोली।
मैं गाजर से भारी हूँ।
शिमला मिर्च ने कहा,
हम्म, मैं गोभी से हल्की हूँ।
तरबूज ने कहा,
मैं कद्दू से रिक्त स्थान हूँ। आपके विचार में कद्दू और तरबूज में से कौन भारी है? चर्चा कीजिए। रिक्त स्थान भरिए। क, खरबूजा गाजर से भारी है। ख, मिर्च रिक्त स्थान से हल्की है। ग, रिक्त स्थान, कॉमा, रिक्त स्थान से भारी है। घ, रिक्त स्थान, कॉमा, रिक्त स्थान से हल्की है। अंगा, रिक्त स्थान सबसे हल्की है और च, रिक्त स्थान सबसे भारी है। पृष्ठ संख्या सतहत्तर। आओ करें। अपने आसपास से कुछ वस्तुएँ इकट्ठी कीजिए। इनमें से सबसे भारी एवं सबसे हल्की वस्तु छांटिए। सभी वस्तुओं को उनके भार के बढ़ते क्रम में लगाइए। आपने कैसे जाना कि कौन हल्का है और कौन सा भारी है?
अपना तराजू बनाइए। दिए गए चित्र के अनुसार दो पेपर कप, धागा एवं एक छड़ी अथवा हैंगर की सहायता से एक तराजू बनाइए।
अब किन्हीं दो वस्तुओं जैसे रबड़, गेंद, मोती, पेंसिल, रंग इत्यादि की तुलना कर बताइए कि कौन सा भारी है। यहाँ पृष्ठ संख्या 77 पर एक चित्र दिया गया है, जिसमें पेपर कप, धागा, हैंगर और पेंसिल की सहायता से एक तराजू बनाया गया है। उसी के पास में रबड़ और पेंसिल रखी हुई है। आओ करें। क, सबसे भारी वस्तुओं पर गोला बनाइए। अ, यहाँ पर एक पेंसिल, एक किताब और एक स्कूल बैग है। ब, यहाँ पर एक थैले में कुछ फल हैं, एक बाल्टी है और क्रेयॉन्स हैं।
पृष्ठ संख्या अठहत्तर। ख, सबसे हल्की वस्तुओं पर गोला बनाइए। अ, यहाँ पर तीन वस्तुएँ हैं। पहली है गुड़िया, दूसरा है उपहार और तीसरा है रबर। ब, यहाँ भी तीन वस्तुएँ हैं। पहली है गेंद, दूसरी है दिया सलाई और तीसरा है गुब्बारा। अब आपको इनमें से सबसे हल्की वस्तुओं पर गोला बनाना है।
आओ सोचें, कौन सी सब्जी या फल वाला पलड़ा नीचे जाएगा? उस पर सही का चिन्ह लगाइए। हल्के के लिए हा और भारी के लिए भा लिखें। यहाँ पृष्ठ संख्या 78 पर कुछ वस्तुएँ दी गई हैं जो हल्की और भारी हैं। बाईं ओर पर दी गई वस्तुएँ हैं कद्दू, संतरा, नारियल और सेब। दाईं ओर दी गई वस्तुएँ हैं आलू, तरबूज, आम और भिंडी और बीच में साथ ही एक तराजू का चित्र दिया गया है जिसके एक पलड़े पर हा लिखा है और दूसरे पलड़े पर भा लिखा है। अब आपको इन सभी वस्तुओं में से हल्की पर हा और भारी पर भा लिखना है। यहाँ का पर दो वस्तुओं को आपके लिए हल करके दिया गया है। कद्दू भारी है इसलिए उसके नीचे रिक्त स्थान में भा लिखा है और आलू हल्का है इसलिए उसके नीचे रिक्त स्थान में हा लिखा है। इसी तरह आप भी इन सभी वस्तुओं को समझकर भारी के लिए भा लिखेंगे और हल्के के लिए हा लिखेंगे।
पृष्ठ संख्या उनासी। आओ करें। समान आकार के कागज के दो थैले लें। एक थैले में रेत एवं दूसरे थैले में सूखी पत्तियाँ भरिए। चर्चा कीजिए कि कौन सा थैला भारी है। यहाँ पर दो थैलों के चित्र हैं। एक में रेत और दूसरे में सूखी पत्तियाँ भरी हैं।
चित्र समझिए एवं पता कीजिए कि ये सभी किस प्रकार विभिन्न वस्तुओं को तोल रहे हैं। यहाँ पृष्ठ संख्या उन्यासी पर कुछ चित्र दिए गए हैं।
पहले चित्र में एक महिला कांटे की सहायता से सिलेंडर को उठा रही है। दूसरे चित्र में दुकानदार तराजू पर अन्न को तोल रहा है। तीसरे चित्र में मिठाई वाला डिजिटल तराजू पर कुछ मिठाइयां तोल रहा है। चौथे चित्र में एक महिला तराजू पर रुई तोल रही है। ऐसे तराजू पर सही का चिन्ह लगाइए, जिसे आपने पहले से देखा है।
पृष्ठ संख्या 80 बगीचे में फल। यहाँ पर एक चित्र में एक झूला है। झूले के एक तरफ़ टोकरी में एक तरबूज रखा है और झूले के दूसरी तरफ़ टोकरी में कुछ आम रखे हैं। तरबूज एवं आम झूले पर झूलना चाहते हैं। तरबूज झूले के एक ओर बैठ जाता है, जिस कारण झूला ऊपर नहीं उठ पा रहा है। उसके मित्र आम झूले के दूसरी ओर बैठ जाते हैं। तरबूज को कितने आमों से संतुलित किया जा सकता है? चित्र को समझकर बताइए। यहाँ पर एक नारियल का चित्र है और उसके आगे दो आम बने हैं और नीचे लिखा है, अगर एक नारियल का वज़न बराबर दो आमों का वज़न, तरबूज को कितने नारियल से संतुलित किया जा सकता है? रिक्त स्थान।
परियोजना कार्य। अपने कुछ मित्रों या परिवार के सदस्यों के नाम लिखिए, जिन्हें आप सोचते हैं कि उनका वज़न क आपके वज़न के बराबर है, रिक्त स्थान। ख आपके वज़न से अधिक है, रिक्त स्थान। ग आपके वज़न से कम है, रिक्त स्थान। ऐसे स्थानों का पता लगाइए जहाँ आप अपना वज़न तोल सकते हैं। अपना वज़न ज्ञात कीजिए। बच्चों को अपने आसपास की वस्तुओं की तुलना में कुछ वस्तुओं के वज़न का अनुमान लगाने के लिए प्रेरित करें।
पृष्ठ संख्या इक्यासी। आओ नींबू पानी बनाएँ। रघु और उसके मित्रों ने रघु की दादी के लिए नींबू पानी बनाया। उन्होंने एक गिलास नींबू पानी के लिए नीचे दी गई वस्तुओं का उपयोग किया। क, पानी एक गिलास, ख, चीनी एक चम्मच, ग, नींबू रस दो चम्मच और घ, नमक चुटकी भर। यहाँ पर एक चित्र है। यहाँ पर एक चित्र के तीन भाग हैं। चित्र के पहले हिस्से में रघु और उसके मित्र नींबू का रस गिलास में डाल रहे हैं।
चित्र के दूसरे भाग में रघु और उसके मित्र गिलास में चीनी और नमक डाल रहे हैं और तीसरे भाग में वो चम्मच से उसे मिला रहे हैं। रघु अपने लिए और अपने दो मित्रों के लिए नींबू पानी बनाना चाहता है। रघु को तीन गिलास नींबू पानी और बनाना है। तीन गिलास नींबू पानी बनाने के लिए आवश्यक सामग्री की मात्रा लिखिए। पानी, रिक्त स्थान, गिलास। नींबू रस, रिक्त स्थान, चम्मच। चीनी, रिक्त स्थान, चम्मच। और नमक, रिक्त स्थान, चुटकी।
पता करें, आपके घर कौन सा पेय पदार्थ बनाया जाता है? अपनी पसंद का पेय पदार्थ बनाने के लिए आवश्यक सामग्री का पता लगाइए। आपकी पसंद के पेय पदार्थ का नाम रिक्त स्थान। यहाँ एक तालिका दी गई है, जिसे दो भागों में बांटा गया है, आवश्यक सामग्री और मात्रा। इसके नीचे रिक्त स्थान है।
पृष्ठ संख्या बयासी।
पता करें, रघु की बोतल चार गिलास पानी से भर जाती है। क, आपकी बोतल कितने गिलास पानी से भर सकती है? रिक्त स्थान। ख, आपके मित्र की बोतल कितने गिलास पानी से भर सकती है? रिक्त स्थान। ग, क्या आपके मित्र की बोतल बराबर अथवा अधिक अथवा कम मात्रा में पानी से भरती है? यहाँ इस पृष्ठ पर एक बोतल और गिलास का चित्र दिया गया है। गिलास में पानी भरा हुआ है।
उस मित्र का नाम लिखिए जिसकी बोतल में आपकी बोतल के बराबर पानी आ सकता है। रिक्त स्थान। उस मित्र का नाम लिखिए जिसकी बोतल में आपकी बोतल से कम पानी आ सकता है। रिक्त स्थान। और उस मित्र का नाम लिखिए जिसकी बोतल में आपकी बोतल से अधिक पानी आ सकता है। रिक्त स्थान। परियोजना कार्य। गिलास की सहायता से एक जल तरंग अर्थात संगीत उपकरण बनाइए। एक जैसे पाँच से सात गिलास इकट्ठा कीजिए, उनमें अलग-अलग स्तर पर पानी भरिए। सभी को बारी-बारी से चम्मच से बजाइए एवं चम्मच से बजाने पर होने वाली ध्वनि सुनिए। अलग-अलग ध्वनियाँ सुनने के लिए गिलासों के अलग-अलग हिस्से पर चम्मच से बजाइए। हमारे जीवन में पानी के उपयोग एवं महत्व पर चर्चा कीजिए। पानी के सही उपयोग एवं पानी बर्बाद न करने पर भी चर्चा कीजिए।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 2 की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय। वाचन स्वर प्रवीण शर्मा और शालिनी सिंह, तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार और विकास सांगवान, निर्माण सहयोग कुसुमलता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.